नमस्कार, कक्षा 10 एक्सरसाइज 3.1 इसका प्रथम प्रश्न आज हम कर रहे हैं। आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है, सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊँगा। क्या यह मनोरंजक है? इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। आइए इसका हल देखते हैं। मान लो आफ्ताब की वर्तमान आयु है x वर्ष और पुत्री की वर्तमान आयु है y वर्ष। तो सात वर्ष पूर्व, आज से सात साल पहले, दोनों की उम्र से ही सात वर्ष माइनस हो जाएँगे। तो आफ्ताब की आयु हो जाएगी x माइनस सात वर्ष, पुत्री की आयु हो जाएगी y माइनस सात वर्ष। ये उनकी सात वर्ष पहले की आयु आ गई है। प्रश्न के अनुसार सात वर्ष पहले आफ्ताब की आयु पुत्री की आयु से सात गुना था। इसका मतलब x minus सात बराबर होगा। अब ये जो सात है ये y से भी गुना होगा और ये सात से भी गुना होगा। तो देखिए x minus सात बराबर सात गुना y हो गया सात y माइनस सात गुना सात हो गया उनचास। अगले स्टेप में ये जो इधर माइनस सात था ये बराबर के उधर जाकर बन जाएगा प्लस सात। तो हमारे पास बन जाएगा x बराबर सात y और माइनस उनचास प्लस सात को हल करके आएगा माइनस बयालीस। तो ये हमारे पास एक समीकरण आ गई है x बराबर सात y माइनस बयालीस। अब हम दूसरी स्थिति देखते हैं तीन वर्ष बाद। तीन वर्ष बाद यानी आज से तीन वर्ष बाद, तो आज यदि उनकी उम्र x और y है तो तीन वर्ष बाद उनकी उम्र में तीन तीन प्लस हो जाएँगे, तो उनकी उम्र बन जाएगी x प्लस तीन और y प्लस तीन। प्रश्न के अनुसार तीन वर्ष बाद आफ्ताब की उम्र पुत्री की उम्र से तीन गुना होगी, तो x प्लस तीन बराबर होगा तीन गुना y प्लस तीन। फिर से यह जो तीन है ये y से भी गुना होगा और ये तीन से भी गुना होगा, तो हमारे पास आ जाएगा x प्लस तीन बराबर तीन गुना y हो गया तीन y और तीन गुना तीन हो गया नौ। अब नेक्स्ट स्टेप में ये जो तीन प्लस तीन है ये उधर जाके बन जाएगा, बराबर के उधर जाके हो जाएगा माइनस तीन। एंड नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास बन गया x बराबर तीन वाई और प्लस नाइन माइनस तीन को हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा प्लस छः। तो इसलिए हमारे पास एक समीकरण बन गई x बराबर तीन वाई प्लस छः।
इन दोनों ही समीकरणों से हम टेबल्स बनाएँगे। देखिए, x और y, सबसे पहले हम y की कुछ वैल्यूज लेंगे जो हम इस समीकरण x बराबर सात वाई माइनस बयालीस में डालेंगे। देखिए, y को y के स्थान पर छह डालने से मुझे मिलता है सात वाई माइनस बयालीस था, तो y के स्थान पे लिखा छह, तो मेरे पास आ गया सात छह के बयालीस माइनस बयालीस और बयालीस माइनस बयालीस होता है जीरो। अगली बार y की जगह मैंने लिखा सात, तो सात गुना सात माइनस बयालीस, सात साते होता है उनचास माइनस बयालीस, हमारे पास वैल्यू आ गई सात, x की वैल्यू आ गई सात। इसी प्रकार से y जब हम पांच लेंगे तो हमारे पास बन गया सात पांचे पैंतीस, y की जगह पांच लिखा है हमने, माइनस बयालीस, तो पैंतीस माइनस बयालीस हमारे पास आता है माइनस सात। अब हम लेंगे दूसरी समीकरण। दूसरी समीकरण हमारे पास बनी थी x बराबर तीन वाई प्लस छः। इसके लिए फिर से हम टेबल बनाएंगे। अब हमने y की सबसे पहले एक वैल्यू, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है। Y की वैल्यू हमने सबसे पहले ली है माइनस दो, थोड़ा सा सोच कर लेनी पड़ती है कि हमें आगे छह प्लस करना है। तो देखिए y की वैल्यू माइनस ली माइनस दो, ये जो मेरे पास समीकरण है x बराबर तीन वाई प्लस छः, इसमें y की जगह लिखा माइनस दो, तो तीन गुना माइनस दो प्लस छः, तीन दूनी छः, तो ये आ गया माइनस छः प्लस छः, वो होता है जीरो के बराबर। अगली बार जब y की वैल्यू ली है माइनस वन, तो y की जगह लिखा माइनस वन, तो आ गया तीन गुना माइनस एक, माइनस तीन प्लस छः, ये होता है तीन के बराबर। अगली बार y की वैल्यू ली है जीरो, तो इसी इक्वेशन में x बराबर तीन वाई प्लस छः में y की जगह लिखा जीरो, तो तीन गुना जीरो बन गया जीरो प्लस छः, और जीरो प्लस छः हमारे पास आ गया छः। अब ध्यान से देखेंगे तो इन दोनों टेबल्स में से हमारे पास x और y की वैल्यूज आ गई हैं। ये ऊपर वाली है x की वैल्यूज और नीचे वाली है y की वैल्यूज। इसी प्रकार से यदि आप नीचे वाले टेबल में देखें तो भी इसमें भी हमारे पास x और y की वैल्यूज का एक टेबल बन गया है। ये जिसे मैंने अंकित किया है पीले इंक से, इसे हम एक अलग टेबल के रूप में देखेंगे। इसे ही हम कहते हैं बीजगणितीय रूप। ये जो आपने टेबल देखा सामने, ये है इस समीकरण x बराबर सात वाई माइनस बयालीस का बीजगणितीय रूप। ये टेबल वही है जो हमने पीछे पीले रंग से अंकित किया था। इसी प्रकार से अगली अगला समीकरण है x बराबर तीन वाई प्लस छः, और इसके लिए जो टेबल बनेगा वो ये बनेगा, और ये है इस समीकरण का बीजगणितीय रूप। आइए अब हम इसका।
ग्राफीय रूप देखते हैं। ग्राफीय रूप देखने के लिए हमने यहाँ पर एक ग्राफ बनाया है। सबसे पहले हमने पहला टेबल उठाया है, पहली समीकरण का टेबल उठाया है जो है एक्स वाई। इसमें पहली वैल्यू है जीरो कोमा छः। तो जीरो कोमा छः के लिए देखिए आप, ये जो जीरो कोमा छः कहाँ होगा, एक्स की तरफ को जीरो और वाई की तरफ को छः, तो ये यहाँ जहाँ मैं पीला रंग अंकित कर रहा हूँ यहाँ इस लाल बिंदु पर मिलेगा। अगली वैल्यू है सात कोमा सात, तो ये, ये देखिए एक्स, एक्स अक्ष पर सात और वाई अक्ष पर भी सात, ये यहाँ पर आके मिलेगा। और तीसरी वैल्यू है माइनस सात पांच, एक्स माइनस सात वाई पांच, तो एक्स अक्ष पर माइनस सात वाई अक्ष पर पांच, ये यहाँ पर इस बिंदु पर आकर मिलेंगे। ठीक है, अब हम फुट्टे की मदद से इन तीनों बिंदुओं को जोड़ देंगे और जो रेखा हमें प्राप्त होगी यह है x बराबर सात वाई माइनस बयालीस, जो कि हमारी समीकरण थी, उसको ग्राफ पर रिप्रेजेंट करता है। इसी प्रकार से हम दूसरा टेबल लेंगे जो हमने बनाया था। इसकी पहली वैल्यू है जीरो कोमा माइनस दो, तो x अक्ष की तरफ जीरो और y अक्ष की तरफ होगा माइनस दो, तो ये यहाँ पर इस बिंदु पर मिलेंगे दोनों। अगली वैल्यू है तीन माइनस वन, यानी x अक्ष पर तीन और y अक्ष पर माइनस वन, तो ये यहाँ इस बिंदु पर आके मिलेंगी, ये जो आप हरा बिंदु देख रहे हैं। और तीसरी वैल्यू है x छह और y zero, यानी x अक्ष पर छह और y अक्ष पर जीरो, तो ये यहाँ छह पर आकर मिलेगा। ये तीन बिंदु हमें प्राप्त हुए हैं तीन वैल्यू से। इन तीनों बिंदुओं को ज्वाइन करेंगे हम एक फुट्टे के मदद से सीधी रेखा बनाकर, तो हमारे पास समीकरण x बराबर तीन वाई प्लस छह का ग्राफीय रूप यहाँ पर इस ग्राफ में दिखाई देगा। और ये आप देख पा रहे हैं कि ये दोनों रेखाएं मैंने अलग-अलग पेन से अलग-अलग कलर से अंकित की हैं। आप भी अपनी नोटबुक्स में कलर पेंसिल का, स्केच पेन का नहीं, कलर पेंसिल का प्रयोग करके इस प्रकार से एक ही ग्राफ में दो अलग-अलग समीकरणों को निरूपित कर सकते हैं। यही इन समीकरणों का ग्राफीय रूप है। तो इस वीडियो से हमने एक स्थिति की पहले बीजगणितीय रूप प्राप्त किया और उस बीजगणितीय रूप से हमने दोनों समीकरणों का ग्राफीय रूप भी प्राप्त किया। तो हमने बीजगणितीय और ग्राफीय रूप दोनों ही इस वीडियो के माध्यम से समझे हैं। बच्चों, यदि आपको ये अच्छे से समझ आए हों तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि ये छोटी-छोटी एनिमेशंस, छोटे-छोटे ब्लिंक्स, छोटे-छोटे एनिमेशंस देने में बहुत मेहनत लगती है। आपके लाइक्स और शेयर से ही हमें और ज़्यादा मेहनत करने की प्रेरणा मिलती है। धन्यवाद।